तेश प्रताफ यादव और तेजश्वी के बीच रसाफ कसी और आरजेडी में चल रही मौजुदा संकट के लिए आरजेडी सुप्रीमो लालू परशाद यादव जिम्मेदार है ये कहना हमारा नहीं है ये भाजपा के तरफ से कहा क्या है दरसल बिहार के उप मुख्य मंत्री और राज सभासांसर सुशील कुमार मोधी ने आरजेडी सुप्रीमो पर आरोप लगा है उन्होंने कहा है कि अपनी पार्टी और परिवार में तूट को ले करके जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ लालू परशाद यादव है उन्होंने कभी भी अपने सार्वजनिक जीवन में अनुशाशन और मर्यादा का पालन नहीं किया और ठीक उसी के रापर उनके बेटे भी चल रहे है लालू परशाद ने सार्वजनिक जीवन में कभी मर्यादा अनुशाशन का पालन नहीं किया इसलिए आज उनकी पार्टी और परिवार में मर्यादाएं तूट रही हैं, बेटे उनहीं की राह पड़ है पहले पार्टी के सीनियर नेताओं के रहते रावडी देवी को मुख्य मंत्री बना कर और अब बड़े बेटे को महत्व ना देकर क्या लालू परिशाद ने किसी इस्तापित मर्यादा का पालन किया है तेश प्रताव यादव बोलने और लोगों से सम्माद करने की वही शैली अपनाई जिससे उनके पिता लोग प्रिये हुए तेश प्रताव भी अपने लोगों के बीच जादा पसंद किये जा रहे है इससे जिनको तकलीफ हुई होगी वो उन्हें किनारे करने की जोड़ तोड़ कर रहे है वही कला संस्कृती मंत्री है आलोक रंजन जा उन्होंने कहा है कि प्रदेश में 15 साल राज़त की सरकार रही जिसके मुक्या लालुपरशाद यादव थे उन्होंने बिहार की जनता से जादा चिंता अपने पडिवार की की लेकिन आज उसी राज़त में राजनेतिक वर्चस्व की लड़ाई शुरू हो गई है जिस वज़े से राज़त डूब रहा है आलोग जाने शनिवार को भाज़पा के सयोग कारिकरम के बाद मीडिया से बाच चीत करते दोरान ये कहा उन्होंने कहा है कि आज राज़त डूबने की कगार पर पहुँच किया है उनका कहना है कि लालू के दोनों पुतर आज पार्टी में अपने अधिकारों के लिए संघर्स कर रहे है गौर तरब हो कि आरज़ेडी में छिरा घमाशान अब जग जाहिर हो चुका है तेज़श्वी और तेज़ प्रताफ यादव बिलकुल आमने सामने आ चुके है जब तेज़श्वी यादव ने तेज़ प्रताफ यादव को अनुशाशन का पार्ट पढ़ाया तो तेज़ प्रताफ यादव ने भी पलट कर जवाब दिया और कहा कि नेता प्रतिपक्ष तेजश्वी यादब बिहार की जनता को छोड़ कर बार में आखिर दिल्ली क्यों चले गए आपको बता दे कि जहां पर तेजश्वी यादब और जगदानन से शुरू हुआ ये लडाई अब तेजश्वी यादब तक जा पहुचा है कहा तो ये भी जा रहा है कि आज का दिन रक्षा बंदन का दिन पुरे लालू परिवार और आजड़ेडी के लिए बेहत एहम होने जा रहा है क्योंकि बीते दिनों तेजश्वी यादव दिल्ली पहुचे उसके बाद तेजश्वी यादव भी दिल्ली पहुच चुके है और आज लालू यादव के सामने फैसला होगा हाला कि सूत्रों की माने तो लालू परिवार जो है दो खेमे में बढ़ चुका है एक ऐसा खेमा जो तेजश्वी यादव का समर्थन में है एक दूसरा खेमा जो तेजश परिताव यादव के साथ है और इन सबके बीच अगर सबसे बड़ी जिम्मेदारी किसी के ऊपर है तो वो है लालू पृशाद यादव के लिए क्योंकि लालू प्रशाद यादव के लिए उनके दोनों ही बेटे लाडले हैं काफी प्रिये हैं ऐसे में देखना दिल्चस्प होगा कि लालू प्रशाद यादव किसका समर्थन करते हैं आपको बता दे कि इन सब के बीच भाजपा के तरब से जो कुछ भी आरजडी और पूरे लालू परिवार में चल रहा है उसके लिए जिम्मेदार आरजडी सुप्रीमो को ठेड़ा आया गया है साफतोर पर शुशिल मोदी का कहना है कि लालू प्रशाद यादव ने अपने पूरे जीवन में कभी भी मर्यादार उन अनुशाशन का पालन नहीं किया वरिश नेताओं के रहते वे उन्होंने अपनी पतनी रावरी दिवी को बिहार का मुख्य मंतरी बना दिया और ठीक उसी के राव पर उनके बेटे तेजश्वी यादव और तेजप्रताव यादव चल रहें फिलाव फ्रेतना ही आप देखते रहें फर्स्ट बिहार चारकर धन्यवाद